लॉंबक पहुंचने के बाद हमको एक फास्ट बोट लेनी थी बाली के लिए और उस नाओं में जो हुआ वो आप खुदी देख सकते हैं मौसम खराब होने के चलते उस दन समुंदर की लहरे बहुत तेज थी नाओं में हलचल इतनी थी कि कम से कम नहीं तो 30 लोगों ने वॉमिटिंग की होगी फिर एक तेज जटका आया और लोग लाइफ जैकेट की तरफ तूट पड़े लाइफ जैकेटे थोड़ी कम थी तो मैंने अपनी डोनेट कर दी क्योंकि मुझे लगा कि अगर नाओ डूबी तो ऐसी लहरों में तो मैं लाइफ जैकेट के साथ भी नहीं बचपाऊंगा और फिर अनोनी ऐसी हुई कि हमारी फास्ट बोड को एक सुपर फास्ट लहर ने ऐसी टकर दी कि आगे का पूरा शीशा तूट गया और पानी अंदर आ गया इंपक्ट इतना था कि 15 से 20 लोगों के खून निकलाया उसके बाद भी बोट वाले ने बोट धीरे नहीं की जब फाइनली बाली पहुँचे सब के बैक पानी से पूरी तरीके से भीगे हुए थे और सब इतने डरे हुए थे कि नाओ का अगला स्टॉब नूसा पनीडा था मगर फिर भी सारे लोग बाली में ही उतर गए